हेलो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम आपका चैप्टर नंबर एटीन पढ़ेंगे, जिसका नाम है a house like this. My name is Naseem. मेरा नाम नसीम है। I live in Srinagar और मैं श्रीनगर में रहता हूँ। Since yesterday there is lot of activity in our school. कल से ही हमारे स्कूल के अंदर बहुत सारी एक्टिविटीज़ हो रही हैं। I will go on for a week और मैं वहाँ पे एक हफ्ते के लिए जा रहा हूँ। Do you know why? क्या आप जानते हो क्यों? There is a camp being held in our school. क्योंकि हमारे स्कूल के अंदर कैंप लग रहा है। Children have come from many places for the camp और कैंप के अंदर अलग अलग जगहों के बच्चे आ रहे हैं। Tents have been put up in the ground for everyone to stay. Stay का मतलब होता है रहना और सबके रहने के लिए ज़मीनों के ऊपर टेंट लगा दिए गए हैं। बच्चों, ये नीचे आप देखिए, ये जो पिक्चर है ना, इसमें आपको ब्लू ब्लू सा कुछ नज़र आ रहा होगा, इसी को हम टेंट कहते हैं। We have decorated the school beautifully. हमने पूरे स्कूल को बहुत खूबसूरत तरीके से सजाया है। डेकोरेट का मतलब किसी चीज़ को सजाना। Some children have used pieces of cloth to make streamers for the doors. बच्चों, डोर्स के ऊपर लटकाने के लिए कुछ डेकोरेटिव आइटम होता है, उसको हम कहते हैं स्ट्रीमर्स। ओके, तो वहाँ के जो बच्चे थे उन्होंने सजावट के लिए, मतलब दरवाज़ों की सजावट के लिए कपड़े से स्ट्रीमर्स बनाए थे। Some have made posters using almond shells while others have made rangolis using dry leaves and sawdust. Almonds के जो शेल्स होते हैं, मतलब बादाम के जो शेल्स होते हैं, उनकी हेल्प से कुछ बच्चों ने पोस्टर्स बनाए थे और कुछ बच्चों ने मिट्टी की और सूखी पत्तियों की मदद से रंगोलीज बनाई थी। Today is the first day of the camp. आज कैंप का पहला दिन था।
We are very happy और हम बहुत ज़्यादा खुश थे। In the morning we all got together and sat down on the ground in a circle. सुबह के वक्त हम सब एक दूसरे के साथ ग्राउंड पर सर्कल बना के बैठ गए। Each of us introduced ourselves and spoke about where we came from and what we like to eat. सबसे पहले हम लोगों ने एक दूसरे को अपना इंट्रोडक्शन दिया, मतलब हमने एक दूसरे को अपने बारे में बताया कि हम कौन हैं, हम कहाँ से आए हैं और हमें क्या खाना अच्छा लगता है। इन सब चीज़ों के ऊपर हम सबने एक दूसरे से सबसे पहले बात करी। Children brought pictures of their families and their homes. बच्चे अपने परिवार के लोगों के और अपने घरों की तस्वीरें लाए थे। Everyone spoke about their homes. हर किसी ने अपने घर के बारे में बताया। Bhupen's group was the first to talk. अब भूपेन का जो ग्रुप था, सबसे पहले बारी उसकी थी कि वो अपने अपने घरों के बारे में बताएं। Bhupen introduced himself and said, Bhupen ने अपने आप को इंट्रोड्यूस करा और उसने बोला, I have come from Molan village in Assam. Bhupen ने बोला कि असम में एक गांव है जिसका नाम है मोलान, मैं वहाँ से आया हूँ। It rains heavily in our place. और हमारे इलाके में बहुत तेज़ बारिश होती है। Hence our houses are made almost ten to twelve feet above the ground. और हमारे जो घर हैं वो ज़मीन से दस से बारह फीट ऊंचे बनाए जाते हैं। बच्चों यहाँ पे आपको तस्वीर नज़र आ रही होगी, देखिए ग्राउंड कहाँ पर है और ये ये जो घर है ये कितने ऊंचे ऊंचे बनाए गए हैं ना। तो ये जो घर हैं ये ग्राउंड से दस से बारह फीट ऊंचे होते थे। They are made on strong bamboo pillars. और वो जो घर हैं वो बैम्बू के स्ट्रॉन्ग पिलर्स के ऊपर बनाए जाते हैं। देखिए यहाँ पे आपको ये डंडियाँ सी नज़र आ रही होंगी घर के नीचे, है ना। ये है बैम्बू पिलर्स। बैम्बू पिलर्स के ऊपर घर को बनाया जाता है। The insides of our houses are also made of wood. और हमारे घर का जो अंदर का पूरा हिस्सा होता है वो सारा लकड़ी से बनता है। बच्चों ये देखिए, ये जो भूपेन का घर है इसकी जो छत है ये आपको अपने घरों की छत की तरह फ्लैट नहीं लग रही होगी, है ना। इसके घर की जो छत है वो थोड़ी सी उठी उठी सी है, है ना।
तो असम के अंदर घरों की ऐसी ही छतें होती हैं और ये इसलिए बनाई जाती हैं ताकि बारिश का जो पानी है वो छतों के ऊपर भरे ना, बारिश का पानी इन पे से उतर जाए। इसकी वजह से यहाँ की जो छतें होती हैं वो इस तरह की बनाई जाती हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, Why are houses made on bamboo pillars where Bhupen lives? यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि भूपेन जहाँ पे रहता था वहाँ के घर बैम्बू पिलर्स पे क्यों बनाए जाते थे। तो आप इसका आंसर लिखोगे, It rains heavily where Bhupen lives, therefore the houses were made on bamboo pillars. तो बच्चों जैसा हमने पढ़ा था कि भूपेन जहाँ पे रहता था, मतलब असम में वो रहता था ना, तो जहाँ पे वो रहता था वहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती थी। बारिश की वजह से जो घर थे वो बैम्बू पिलर्स पे बनाए जाते थे। क्वेश्चन नंबर टू है, What kind of roofs do these houses have, why are they made like this. Roof हम कहते हैं छत को। तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि भूपेन जहाँ पे रहता था वहाँ के घरों की जो छतें हैं वो किस तरह की होती थी और वो जिस तरह की होती थी वो वैसी क्यों बनाई जाती थी। तो आप इसका आंसर लिखोगे, The roofs to these houses have slope, this causes water to flow downwards. तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि भूपेन जहाँ पे रहता है वहाँ के जो घर होते हैं उनकी छतें उठी उठी सी होती है ना, और थोड़ी टेढ़ी टेढ़ी सी होती हैं वो दोनों तरफ से। वो इसलिए होती हैं ताकि जो बारिश का पानी है वो छतों के ऊपर जमा ना हो, वो उन छतों पे से नीचे की तरफ गिर जाए। तो यहाँ पे इस आंसर का मतलब वही है जो मैंने आपको पहले बताया था। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड है, How does one enter these houses. यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि इस तरह के घरों में लोग कैसे जा सकते हैं। तो बच्चों इस तरह के घरों में लोग अब जो हैं वो सीढ़ियों की मदद से जा सकते हैं। तो आप इसका आंसर लिखोगे, One enters these houses by wooden ladders. मतलब घरों के अंदर जो लोग हैं वो लकड़ी की जो वो आती हैं, क्या कहते हैं, सीढ़ियाँ आती हैं, उनकी मदद से घरों के अंदर जा सकते हैं। अब बच्चों देखिए, जो ये सीढ़ियाँ होती हैं ना, इनको रात में हटा दिया जाता है। इसकी वजह यह है कि ताकि कोई जानवर, कोई ऐसा जानवर जो नुकसान पहुंचाए, जो ख़तरनाक जानवर हो, वो उन सीढ़ियों की मदद से चढ़ के घरों के अंदर ना पहुंच जाए। इसकी वजह से ये जो सीढ़ियाँ हैं ये रात के समय में हटा दी जाती हैं।
अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, at night the ladder is removed from these houses, can you tell why. मतलब देखिए यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि ये जो इस तरह के घर हैं जहाँ पे भूपेन रहता है, वहाँ के घरों में रात में से सीढ़ियाँ हटा दी जाती हैं, तो क्यों हटा दी जाती हैं, आपसे ये पूछा जा रहा है। तो जैसा मैंने आपको भी बताया था कि इसलिए हटा दी जाती हैं ताकि कोई जानवर अंदर ना आ जाए सीढ़ियाँ चढ़ के, है ना। तो यहाँ पे आप इसका आंसर लिखोगे, this is done to prevent harmful animals from entering the house. Now it was Chameli's turn, she said. अब चमेली की बारी है, तो देखते हैं चमेली ने क्या कहा। I have come from Manali which is a hilly area. अब चमेली कहती है कि मैं मनाली से आई हूँ और मनाली जो है वो पहाड़ी इलाका है। हिली, सॉरी बच्चों, हिली एरिया मतलब पहाड़ी इलाका। At our place it rains heavily and snows as well. वो बताती है कि हमारी जगह पे बारिश जो है वो बहुत ज़्यादा होती है और बर्फ़ भी बहुत ज़्यादा पड़ती है। When it is very cold we like to sit in the sun. और जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है तो हम सूरज की गर्मी में जाके बैठते हैं। Our houses are made of stone और वुड। और हमारे जो घर हैं वो या तो पत्थरों के बने हुए होते हैं या फिर लकड़ी के। तो बच्चों देखिए, चमेली का जो घर है इसकी छत भी बिल्कुल उसी तरह की है जैसे भूपेन की छत की थी, है ना। भूपेन और चमेली इन दोनों बच्चों की जो छतें हैं घरों की वो बिल्कुल एक तरह की हैं। तो जहाँ पे चमेली रहती है वहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है और बर्फ़ पड़ती है। तो चमेली का जो घर है उसकी छत उठी उठी इसलिए बनी हुई है ताकि बारिश का पानी छतों पे ना रहे और बर्फ़ भी छतों के ऊपर ना रहे। बारिश का पानी और जो बर्फ़ है वो छत से नीचे गिर जाए, इसकी वजह से जो छतें हैं वो टेढ़ी टेढ़ी सी बनाई जाती हैं यहाँ पर। अब कुछ क्वेश्चंस हैं जिनके आंसर्स हम कर लेते हैं। In which area is Chameli's house? Chameli का घर कहाँ पे था? तो आप इसका आंसर लिखोगे Chameli's house is in Manali which is a hilly area. Chameli का घर मनाली में था जो कि एक पहाड़ी इलाका है। अब है what is the similarity in the roofs of Chameli's and Bhupen's houses. Chameli और भूपेन का जो घर था उनकी जो छतें थी उनमें क्या बात एक जैसी थी? तो आप इसका आंसर लिखोगे the roofs of Chameli's and Bhupen's house have slopes.
चमेली और भूपेन का जो घर था, इन दोनों बच्चों के घरों के अंदर जो छत थी उसमें सिमिलैरिटी ये थी कि दोनों की छतों में स्लोप्स थे। बच्चों वही जो दो टेढ़ी लाइनों को आपस में करिए एक शेप बनती है ना, थोड़ी ट्रायंगल जैसी, तो उसकी जो एक लाइन होती है उसको हम स्लोप कहते हैं। फिर है how do roofs help in their areas. वो जहाँ पे रहते थे वहाँ पर उनकी जो छतें थीं वो कैसे उनकी मदद करती थी। तो आप इसका आंसर लिखोगे such roofs allows snow and rain to flow downwards. बच्चों उस तरह तरह की जो छतें हैं ना उनसे मदद ऐसे होती है कि उन छतों के ऊपर पानी जो है वो आके या जो बर्फ़ है वो आके जमा नहीं होती है ना। अगर छतें वहाँ की फ्लैट होंगी तो पानी और जो बर्फ़ है वो छतों पे आके जमा होने लगेगा। अब वहाँ की छतें थोड़ी टेढ़ी सी और स्लोप की इसलिए बनाई जाती थी ताकि पानी और जो बर्फ़ है वो छत के ऊपर जमा ना हो और वो छत से सीधा नीचे की तरफ गिर जाए। मिथाली एंड अनुज सेड, अब हम देखते हैं मिथाली और अनुज ने क्या बोला। Mithali and Anuj have come from Delhi. Mithali और अनुज जो थे वो दिल्ली से आए थे। They showed pictures of Delhi to everyone. उन्होंने हर किसी को दिल्ली की पिक्चर दिखाई। In one picture seeing very high buildings Bhupen said oh such tall houses, how do you climb up. अब जब भूपेन ने दिल्ली की पिक्चर देखी और उसके अंदर बड़ी बड़ी सी बिल्डिंगें देखी तो भूपेन ने उनसे मिथाली से और अनुज से पूछा कि अरे इतनी ऊंची ऊंची बिल्डिंगें, तुम इन बिल्डिंगों में चढ़ते कैसे हो। तो बच्चों दिल्ली जो है वो एक सिटी है, मतलब शहर है वो। तो दिल्ली के अंदर जो घर होते हैं वो ऊंची ऊंची बिल्डिंगों में होते हैं, ठीक है। अगर बिल्डिंग छोटी होती है तो उसके अंदर सीढ़ियाँ होती हैं, तो लोग सीढ़ियों की मदद से वहाँ पे चढ़ते हैं। लेकिन अगर बिल्डिंग्स बहुत बड़ी बड़ी होती हैं तो वहाँ पे लोग एलिवेटर की मदद से चढ़ते हैं। बच्चों एलिवेटर हम क्या कहते हैं? लिफ्ट को। अगर आपको नहीं पता कि एलिवेटर या लिफ्ट किसको कहते हैं तो आप प्लीज़ गूगल के ऊपर सर्च करिएगा पिक्चर्स में जाके, वहाँ पे आपको एलिवेटर की पिक्चर नज़र आ जाएगी और फिर आप पहचान पाओगे कि मैं किस चीज़ की बात कर रही हूँ। Look at these houses and find out if there are similar houses in your area also. अब यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है कि इस पिक्चर को देखिए और ये बताइए कि क्या आपके घर के आसपास भी कुछ इसी तरह के घर हैं। तो हाँ बच्चों, मेरे घर के आसपास भी इसी तरह के घर हैं। क्यों? क्योंकि मैं भी दिल्ली से ही हूँ। तो अगर आपके घर के आसपास हैं तो आप यस लिख देना और नहीं है तो आप यहाँ पे नो लिख देना।
अब क्वेश्चन है, how do people go up in multi storied buildings. बच्चों यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि ऐसी बिल्डिंग्स जिनके अंदर बहुत सारे फ्लोर्स होते हैं और जो बिल्डिंगें बहुत ऊंची ऊंची होती हैं तो वहाँ पे लोग कैसे जाते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो बिल्डिंग्स बहुत ज़्यादा ऊंची ऊंची होती हैं तो वहाँ पे लोग जो हैं वो एलिवेटर्स की हेल्प से जाते हैं। तो आप इसका आंसर लिखोगे, people go up through elevators in multi storied buildings. तो जो ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स हैं उनके अंदर, मतलब बिल्डिंग के अंदर तो चले ही जाते हैं, लेकिन जो उसके अंदर घर हैं वहाँ पे लोग एलिवेटर्स मतलब लिफ्ट की मदद से जाते हैं। अ, बच्चों जो एलिवेटर्स होती हैं ना, हम उनके अंदर क्या कहते हैं, हम उनके अंदर जाते हैं और वो हमें ऊपर ले जाने का और नीचे लाने का काम करती हैं। अब देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या लिखा हुआ है। New Delhi is the capital of India. New Delhi जो है वो इंडिया की कैपिटल है, मतलब इंडिया की वो राजधानी है। People from villages and towns come to big cities like Delhi in search of work. Delhi जैसे बड़े शहर के अंदर लोग जो हैं वो गांव से और छोटे शहरों से आते हैं काम की तलाश में। These people often settle in the city. और कभी-कभी मतलब अक्सर ये जो लोग हैं वो दिल्ली के अंदर ही जो है सेटल हो जाते हैं, मतलब दिल्ली में ही वो लोग हमेशा के लिए रहने लगते हैं। There are a large number of people living here and the space is less. और जो दिल्ली है वहाँ पे बहुत सारे लोग रहते हैं, लेकिन जगह जो है वहाँ कम है। Many people do not have houses at all. और बहुत सारे लोगों के पास तो रहने के लिए घर भी नहीं है। They have to live in slums. और उन्हें स्लम्स के अंदर रहना पड़ता है। And many people do not have that either. और बहुत से लोग तो ऐसे हैं जिनके पास रहने के लिए स्लम्स भी नहीं हैं। People sleep wherever they find place. और लोग जहाँ पे जगह उन्हें मिलती है वो वहीं पे सो जाते हैं। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं। On the road, on the footpath, at the station. Indeed shelter is a major problem in big cities. अब दिल्ली में या जो बड़े-बड़े शहरों में जो ऐसे लोग होते हैं जिनके पास रहने के लिए कुछ नहीं होता, जो गरीब होते हैं, वो क्या करते हैं, उन्हें जहाँ सोने के लिए जगह मिलती है, सड़क के ऊपर, फुटपाथ के ऊपर, रेलवे स्टेशन के ऊपर, उन्हें जहाँ जगह मिलती है वो वहाँ सो जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास घर नहीं होता। तो बच्चों जो बड़े शहर हैं ना, वहाँ पे घर होना भी एक बहुत बड़ी बात है। हर किसी के पास यहाँ घर इसलिए नहीं होता क्योंकि एक तो घर यहाँ बहुत महंगे हैं और दूसरी बात कि जो यहाँ पे जगहें हैं वो बहुत कम हैं, मतलब लोग बहुत ज़्यादा हैं रहने के लिए, लेकिन जगह इतनी नहीं है।
कांशीराम टोल्ड एवरीवन. अब देखते हैं कांशीराम ने क्या बोला। I have come from Rajasthan, मैं राजस्थान से आया हूँ। Rainfall is very scarce in our area. अब वो कहता है कि हमारे एरिया में बारिश जो है वो नहीं होती, बहुत ही कमी से होती है। It is very hot too, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है। We live in mud houses, और हम मिट्टी के घरों के अंदर रहते हैं। The walls of the houses are very thick, और जो घर की जो दीवारें होती हैं वो बहुत मोटी मोटी होती हैं। These walls are plastered with mud, और ये जो घर की दीवारें होती हैं इनके ऊपर प्लास्टर किया जाता है मिट्टी से। The roofs are made of thorny bushes, और जो हमारी छतें हैं वो मतलब नुकीली सी जो झाड़ी होती हैं उनसे बनाई जाती हैं। तो देखिए बच्चों, ये कांशीराम का घर है, इसकी दीवारें देखिए मिट्टी से बनाई गई हैं और इसकी जो छत है वो क-, किस चीज़ की बनी हुई है, वो नुकीली झाड़ियों से बनी हुई है। In the same way all the groups spoke about their houses, और इसी तरह से हर ग्रुप ने अपने घरों के बारे में बताया। After the introduction a cultural programme was held, और इंट्रोडक्शन के बाद एक कल्चरल प्रोग्राम हुआ। The children performed various dances, और बच्चों ने तरह तरह के डांस जो हैं वो करके दिखाए। They sang folk songs in their own languages, और उन्होंने अपने अपने फोक सॉन्ग्स गाए अपनी भाषाओं के अंदर। Everybody had kahwa with almonds and cardamom. We really enjoyed ourselves, और हर किसी ने काढ़ा पिया बादाम के और इलायची के साथ, और हम सबको एक दूसरे के साथ बहुत मज़ा आया। In the evening we all went to the Dal Lake, और शाम के वक्त में हम लोग डल लेक पे गए। We saw a house boat, और हमने वहाँ पे हाउस बोट देखी। We sat in a shikara and some children moved the oars. देखिए बच्चों, ये जो नीचे पिक्चर है ना, इसको हम, अ, कहते हैं हाउस बोट। ये है हाउस बोट। अब यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि बच्चे जो हैं वो शिकारा के अंदर जाके बैठे। ये जो हाउस बोट है ना, इसी को हम शिकारा कहेंगे। ये बच्चे जो हैं वो शिकारा के अंदर जाके बैठे और उन्होंने, कुछ बच्चों ने चप्पू चलाने शुरू कर दिए। ओर्स हम कहते हैं चप्पुओं को। We saw the Char Chinari surrounded by blue mountains, और हमने चार चिनारी को देखा जो नीले नीले पहाड़ों से एकदम सराउंडेड थी, यानी कि चार चिनारी के एकदम आसपास जो थे वो नीले पहाड़ थे।
अब क्वेश्चन है how is a house boat different from other houses. अब हाउस बोट दूसरे घरों से अलग कैसे है? तो बच्चों सिंपल सी बात है, हाउस बोट जो है वो पानी के अंदर रहती है, मतलब पानी के ऊपर चलती है, और जो दूसरे घर होते हैं वो ज़मीन के ऊपर है। तो आप इसका आंसर लिखोगे house boat floats over water whereas other houses are made up on a floor. फिर है question would you like to live in such a house, why? क्या आप ऐसे घर में रहना पसंद करोगे? अगर हाँ तो क्यों? तो आप इसका आंसर लिखोगे yes I would like to live in such a house, then I can take my house to different beautiful places. हाँ, मैं ऐसे घर में रहना पसंद करूँगी, क्यों? क्योंकि इससे मैं अपने घर को किसी भी जगह पे लेके जा सकती हूँ। देखिए, जैसे हम जिन घरों में रहते हैं वो घर उसी जगह पे फिक्स रहते हैं हमेशा के लिए। हम जब कहीं आते जाते हैं तो वो हमारे साथ नहीं जाते हैं ना। लेकिन अगर हमारा घर हाउस बोट में होगा तो हम अपने घर को पानी की हेल्प से कहीं पे भी इधर उधर तैरा के ले जाएंगे। तो इस वजह से मैं ऐसे घर में रहना पसंद करूँगी। अब है look at the pictures and match. अब यहाँ पे आपको पिक्चर्स को मैच करना है वर्ड से। तो बच्चों पहला घर जो है वो है हाउस ऑफ स्नो, मतलब इग्लू। ये जो होता है ये बर्फ़ से बना हुआ घर होता है और इसको हम इग्लू कहते हैं। अब जो सेकंड पिक्चर है ये किसकी है? ये हाउस बोट की पिक्चर है ना, तो इसलिए आप इसको मैच करोगे हाउस बोट से। अब फिर ये जो थर्ड पिक्चर है ये किस चीज़ की है? ये है बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची बिल्डिंग की है ना, तो इसलिए आप इसको मैच करोगे मल्टी स्टोरेड बिल्डिंग से। फिर क्या है, ये फोर्थ पिक्चर किसकी है? ये फोर्थ पिक्चर है टेंट की। और लास्ट में ये किस चीज़ की पिक्चर है? ये पिक्चर है हट की, तो इसलिए आप इसको हट से मैच करोगे। Put a tick on the names of things which your house is made of. अब यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि आपको उन चीज़ों के ऊपर टिक करना है जिन चीज़ों से आपका घर बना हुआ है। तो आप टिक करोगे wood, cement, iron, limestone, brick, glass और स्टोन पर, ठीक है। हम सबका जो घर होता है वो लकड़ी, सीमेंट, लोहे से, लाइमस्टोन से, ईंटों से, कांच से और पत्थर से बना हुआ होता है ना। इन सब की हेल्प से हमारा घर जो है वो पूरा बन के तैयार होता है। फिर है look at the houses in your neighbourhood, what are they made of, make a list. अब आपको यहाँ बताना है कि आपके पड़ोस में जो घर हैं वो किन किन चीज़ों से बने हुए हैं। तो बच्चों जैसा घर मेरा बना हुआ है वैसी पड़ोस के घर जो है वो भी उन्हीं चीज़ों से बने हुए हैं, तो इसलिए आप लिख सकते हो cement, bricks, stone, glass, लाइमस्टोन, आयरन, सीमेंट और वुड। अब है collect samples of things that are used for making houses. अब आपको उन चीज़ों के सैंपल कलेक्ट करने हैं जिन चीज़ों से घर बनता है, मतलब सीमेंट को, ब्रिक को, स्टोन को, ग्लास को, मतलब ये जो चीज़ें हैं आपको इनको थोड़ा थोड़ा करके अपने पास कलेक्ट करना है। ये सिर्फ एक एक्टिविटी है, आप करना चाहो तो कर लेना, नहीं तो छोड़ दो आप इसको। अब नीचे आपको ये आ, सिखाया जा रहा है कि आप ईंट को मतलब ब्रिक को कैसे बना सकते हो। अगर आपका मन करे बनाने का तो आप इसको पलट के बना लीजिएगा। तो बच्चों आपका चैप्टर इतना ही था। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो और समझ में आई हो। अगर वीडियो अच्छी लगी और समझ में आई तो हमारे चैनल लिटिल चैम्प्स को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।